Hello friends, मैं आपकी दोस्त संतोष शर्मा आपका Shyamo Cooking में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और खूब अच्छे से हो रही हैं गर्मियाँ, तो ऐसे में खूब ठंडा ठंडा पीने का मन करता है, तो इसीलिए मैं आपके लिए 3 ऐसे ड्रिंक्स लेके आई हूँ जो आपको ठंडक फील कराएंगी और ये इजीली घर पे ही बन जाएंगी। इसके लिए आपको बाज़ार से कुछ लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा पीने के बाद जैसे आप होटल में जाके ड्रिंक पी रहे हो। चलिए बनाते हैं। हमारी सबसे पहली ड्रिंक है Virgin Mojito. इसके लिए हमने एक लंबा ग्लास लिया है। इसके बाद हम लेंगे कुछ, हमने लेमन को कट किया है पीसेस में, इसके 7-8 पीस लेंगे। इसके बाद हम 15-20 पुदीना पत्ती लेंगे और इसको हम एक बेलन की सहायता से इसको दबा के इसका रस निकालेंगे, जिससे पुदीना और नींबू का रस निकले और अच्छा सा फ्लेवर देंगे। 2 चम्मच शुगर पाउडर और चम्मच इसमें शुगर पाउडर लिया है। अब इसमें हम एक पोलो एक रिफ्रेशमेंट आता है वो लिया है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसको हमने पीस के लिया है। इसको हम हाफ चम्मच लेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही बेस्ट आता है, आपको पीने में बहुत अच्छा फील होगा। हाफ चम्मच ये लिया है। एक फुल नींबू का रस लेंगे हम इसमें और इसके बाद हम इसमें आइस डालेंगे। चाहे तो आप क्रश आइस ले सकते हैं, मैंने आइस क्यूब यूज़ किया है। 2 पिंच के बराबर हमने इसमें काला नमक डाला है। काला नमक से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा हमारे ड्रिंक में। और इसके बाद हम इसमें लेंगे अपना प्लेन सोडा। इसको हमें धीरे धीरे डालना है, जिससे एकदम से बाहर ना आए। अब इसे हमें किसी से मिक्स कर लेना है, लंबी स्पून वगैरह से नीचे तक हिला लेना है इसको इस तरह। अब हम इसे नींबू से गार्निश करेंगे और कुछ मिंट लीफ से, और ये हमारी ड्रिंक तैयार हो गई है। फ्रेंड्स देखिए हमारी ड्रिंक तैयार हो गई बनके। देखने में देखिए कितना शानदार लग रही है, कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। पीने में ही उतना ही मज़ा आएगा आप लोगों को, बना के देखिए ज़रूर। फ्रेंड्स, हमारी नेक्स्ट ड्रिंक है वाटरमेलन मोहितो। इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे अपने कुछ लेमन कटे हुए पीसेस और उसके बाद हम कुछ पुदीने की पत्तियाँ लेंगे।
उसके बाद हम लेंगे 1.5 चम्मच शुगर। शुगर हम कम ही यूज़ करेंगे क्योंकि वाटरमेलन मीठा होता है। और हम लेंगे फ्रेंड्स हाफ चम्मच हम लेंगे पोलो वाला पाउडर जो हमने मिक्स करके लिया है। और इसके बाद हम लेंगे इसमें अपना वाटरमेलन जो हमने कट करके बारीक बारीक पीसेस में रखा है। फ्रेंड्स, ये ड्रिंक बहुत अच्छी बनती है। गर्मियों में तो तरबूज जितना खाया जाए सही रहता है, बॉडी को ठंडक देता है और इसमें ये पानी की कमी को भी दूर करता है। फ्रेंड्स, अब हम इसको एक बेलन लेंगे, उससे हम दबा दबा के इसको मिक्स करके इसका जूस निकालना है सबका। फ्रेंड्स, इसमें डालेंगे हम अपना, वैसे आइस क्रश डाल सकते हो, मैं आइस क्यूब यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद हमने लिया है प्लेन सोडा, वो धीरे धीरे करके डालेंगे, ऊपर तक भर देंगे इसे। फिर एक स्ट्रॉ या फॉक की सहायता से इसको नीचे तक मिक्स कर लेना है धीरे धीरे, सारे फ्लेवर जो ऊपर तक आ जाए इसमें हमारे। और ऊपर से हम इसे गार्निश करेंगे अपने कटे हुए वाटरमेलन के साथ। और बाद में हम इसको गार्निश करेंगे एक वाटरमेलन के पीस के साथ। और बाद में एक छोटा सा हम लगाएंगे इसमें अपना पुदीना। ये हमारी फाइनल ड्रिंक है। अगर आपको ये पसंद आई हो तो आप सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। फ्रेंड्स, एंजॉय कीजिए, गर्मी के मौसम में ठंडा का एहसास देगी आपको। फ्रेंड्स, हमारी नेक्स्ट ड्रिंक है ऑरेंज ब्लास्ट। इसके लिए सबसे पहले हम डालेंगे अपने ऑरेंज के कुछ छिलके जो हमने पूरी तरह से साफ़ कर लिए हैं, छिलके ये डालेंगे सबसे पहले। और फिर हम इसमें डालेंगे अपना पीसेस, लगभग 7-8 ऑरेंज के पीसेस लिए हमने इसमें, उनको कट कर लिया था बीच में से। 15 पीस पुदीने के पत्ते और 5-6 कटे हुए हमने नींबू के स्लाइस लिए हैं। बेलन लेके इसको क्रश कर लेंगे सबको, सबका जूस निकाल लेंगे अच्छे से।
फ्रेंड्स, अच्छे से निकल रहा है जूस। अब इसमें हम 2 चम्मच शुगर डालेंगे, अपना पाउडर शुगर, और 1 चम्मच हमने जो पोलो का पाउडर बनाया था, 1 चम्मच, छोटा चम्मच ये लेंगे, 1 छोटा चम्मच। और थोड़ा टेस्ट अच्छा सा करने के लिए 1/4 काला नमक लेंगे। टैंग लिया है, 1 चम्मच टैंग लेंगे। आप टैंग के अलावा दूसरा कोई फ्लेवर भी यूज़ कर सकते हैं, टैंग या ग्लूकोन-डी वगैरह जो ऑरेंज फ्लेवर में हो। मैंने टैंग लिया है ऑरेंज फ्लेवर में। अब इसमें हम क्रश आइस डाल सकते हैं या आइस क्यूब डाल सकते हैं। मैं आइस क्यूब यूज़ कर रही हूँ, आप क्रश आइस भी ले सकते हैं। इसके बाद हम डालेंगे इसमें अपने हमने जो प्लेन सोडा लिया था वो धीरे धीरे करके डालेंगे और ऊपर तक भरेंगे इसको। फोर्क या स्टिक की सहायता से इसको नीचे तक चला लेंगे। फ्रेंड्स, का कलर भी देखिए कितना सुंदर लग रहा है। नीचे तक हम चला लेंगे इसे और गार्निश करेंगे हम इसको ऑरेंज के साथ। ये ऑरेंज लगा लिया हमने और लास्ट में हम पुदीने के साथ फाइनल टचिंग करेंगे इसकी। ये है फ्रेंड हमारी ऑरेंज ब्लास्ट ड्रिंक। देखिए फ्रेंड्स, देखने में कितनी सुंदर लग रही है। आप ज़रूर बनाइए। अगर ड्रिंक पसंद आई हो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए।